Hello everyone, welcome to One Judgment a Day. तो आज जो हम केस डिस्कस करने जा रहे हैं वो केस है Indore Development Authority versus Manohar Lal. ये Judgement पिछले साल मार्च में आया था और ये अभी आने वाले सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के पर्सपेक्टिव से काफ़ी इम्पोर्टेंट है। ऐसा इसलिए क्योंकि अभी सितंबर 2020 में हमारे chief justice of India S A Bobde ने ये बोला कि Land Acquisition केस में, मतलब इस Indore Development Authority versus Manohar Lal case में काफ़ी सारे क्वेश्चंस अनआंसर्ड रह गए हैं, तो इन्हें दोबारा डिस्कस करने की ज़रूरत है। तो चांसेस हैं कि अगर फ्यूचर में सेम टॉपिक पे कोई और इंसान केस करता है तो इसे 9 जज बेंच रेफर करेगी, क्योंकि already Indore Development Authority case में 5 जज बेंच इस केस को सुन चुकी है। तो इस केस का मेन इशू हमारे Land Acquisition Act को लेके था। तो जो Land Acquisition Act 1894 था उसको 2013 में रिपील कर दिया गया था। 2013 में right to fair compensation and transparency in land acquisition, rehabilitation and resettlement act को लाया गया था। अब इसी 2013 के एक्ट के सेक्शन 24 क्लॉज 2 का ही मेन कंटेंशन है इस पूरे केस में। तो एक्चुअल में ये सेक्शन 24 क्लॉज 2 ऑफ 2013 एक्ट ये बोलता है कि अगर कोई भी Land Acquisition की प्रोसीडिंग चल रही होंगी इस पर्टिकुलर एक्ट के तहत तो वो लैप्स हो जाएँगी अगर स्टेट ने तब तक physical possession of the land नहीं लिया होगा और स्टेट फेल कर जाएगा कॉम्पनसेशन देने को लैंड ओनर्स को। तो जो ये वर्ड और बीच में आया है ना, यही और मेन इशू है कि आखिर इसे किस तरीके से इंटरप्रेट किया जाए, ईदर और की तरह या फिर नीदर नॉर की तरह। चलिए इसे एक एग्जाम्पल से समझते हैं। अगर मान लीजिए मैं आपसे कहूँ कि मैं आपको 100 रुपये दूँगी अगर आप या तो एक ऑरेंज खाएँगे या फिर एक एप्पल खाएँगे, तो यहाँ पर मैंने इसको ईदर और की तरह इंटरप्रेट किया है। इसी प्रकार से अगर मैं आपसे ये कहूँ कि मैं आपको 100 रुपये तभी दूँगी अगर मैं ये देखूँ कि ना तो आपने ऑरेंज को खाया है और ना ही आपने एप्पल को खाया है, तो यहाँ पे मैंने इसको नीदर नॉर की तरह इंटरप्रेट किया है। नीदर नॉर के इंटरप्रिटेशन के टाइम पे कंजंक्शन एंड बीच में आ जाता है, जैसे कि जब आप ऑरेंज एंड एप्पल दोनों नहीं खाएँगे तो आपको पैसे मिलेंगे। सिमिलरली यही क्वेश्चन कोर्ट के सामने भी था कि सेक्शन 24 क्लॉज 2 में ईदर और किया जाए या नीदर नॉर किया जाए। अगर ईदर और किया जाएगा तो दोनों कंडीशन में से अगर एक भी कंडीशन स्टेट ने फॉलो नहीं करी है तो Land Acquisition की जो प्रोसीडिंग है वो लैप्स हो जाएँगी। पर अगर यही चीज़ नीदर नॉर की तरह इंटरप्रेट की जाएगी तो जब तक स्टेट दोनों कंडीशंस को फुलफिल या फेल नहीं कर रही है तब तक Land Acquisition की प्रोसीडिंग्स पे कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा।
तो इस इशू पे सुप्रीम कोर्ट के सामने सबसे पहला केस आया था 2014 में, Pune municipal corporation versus Harakchand Misrimal Solanki. इसमें थ्री जज बेंच बैठी थी, justice R M Lodha, justice Madan Lokur और जस्टिस कुरियन जोसेफ की। तो इस केस में हुआ ये था कि गवर्नमेंट ने पैसे ट्रेजरी में तो डाल दिए थे, लेकिन वो पैसे अभी तक लैंड ओनर्स के पास नहीं पहुँचे थे और क्योंकि उन्हें पैसे मिले नहीं थे तो वो ये आर्ग्यू कर रहे थे कि उन्हें अभी तक कॉम्पनसेशन प्रोवाइड नहीं हुआ है। अब कोर्ट के सामने ये था कि वो सेक्शन 24 क्लॉज 2 को कैसे इंटरप्रेट करें, ईदर और की तरह या नीदर नॉर की तरह। तो सेक्शन 24 क्लॉज 2 में दो चीज़ें बोली गई हैं। पहली चीज़ ये कि गवर्नमेंट के पास फिजिकल पोजेशन होना चाहिए लैंड का, और दूसरी चीज़ ये कि गवर्नमेंट ने जो लैंड ओनर्स थे उन्हें एडिक्वेट कॉम्पनसेशन दे दिया हो। तो अगर हम ईदर और की तरह इंटरप्रेट करेंगे तो अगर इनमें से एक भी कंडीशन फुलफिल नहीं हुई है तो जो Land Acquisition की जो प्रोसीडिंग्स चल रही थी वो लैप्स हो जाएँगी। तो इस पर्टिकुलर केस में कोर्ट ने यही किया, कोर्ट ने इसको ईदर और की तरह इंटरप्रेट किया और कहा कि क्योंकि ट्रेजरी में पैसे डालने का मतलब लैंड ओनर्स को पैसे दे देना नहीं होता है, इस वजह से जो प्रोसीडिंग्स चल रही थी वो लैप्स हो जाएँगी। अब इसके बाद तीन साल तक यही पर्टिकुलर व्यू रहा। तीन साल के बाद 2017 में दूसरा केस आया। 2017 में आया Indore Development Authority versus Shailendra case. इस केस में दो जज बेंच थी, जस्टिस अरुण मिश्रा और जस्टिस अमितावा रॉय। अब इन दोनों को ये लगा कि इस केस में ये ज़रूरी है कि कोई एक लार्जर बेंच इस पर्टिकुलर क्वेश्चन को आंसर करे और इसलिए इन्होंने इस केस को रेफ़र कर दिया। अब रेफरेंस के बाद जो लार्जर बेंच बनी उस बेंच में भी जस्टिस अरुण मिश्रा थे। तो यहाँ पर आई इस केस को लेते हुए पहले कंट्रोवर्सी कि आखिर जो जज जिसने पहला वाला केस रेफर किया हो वो उस रेफरेंस के बाद जो लार्जर बेंच बनती है उसमें बैठ सकता है। तो इस क्वेश्चन को मैं वीडियो के आखिरी में डिस्कस करूँगी। अभी फिलहाल Indore Development Authority versus Manohar Lal case पे ही चलते हैं। तो जब इन्होंने ये रेफरेंस किया और जो ये लार्जर बेंच बैठी वो भी एक थ्री जज बेंच थी। इसमें थे जस्टिस अरुण मिश्रा और जस्टिस ए के गोयल और जस्टिस मोहन एम शांतागौडर। यहाँ पर कोर्ट ने ईदर और की जगह नीदर नॉर वाला इंटरप्रिटेशन अपनाया और कहा कि जब तक दोनों चीज़ें नहीं अप्लाई करेंगी तब तक जो प्रोसीडिंग्स चल रही हैं Land Acquisition Act के अंदर वो लैप्स नहीं होंगी। पर यह ध्यान देने वाली बात है कि ये डिसीजन टू वन की मेजॉरिटी से आया था।
क्योंकि जस्टिस मोहन एम ने ये बोला था कि कोई भी थ्री जज बेंच पुराने थ्री जज बेंच के डिसीजन को ओवर रूल नहीं कर सकती है। और ये बनी इस केस की दूसरी कंट्रोवर्सी कि पहला वाला जो केस था पुणे म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन, वो भी थ्री जज बेंच था और जो अभी प्रेजेंट केस है वो भी थ्री जज बेंच है। तो आइडली तो इन लोगों को ये वाला भी केस आगे एक दूसरी लार्जर बेंच को रेफर करना चाहिए था, पर फिर भी यहाँ पर टू वन की मेजॉरिटी से Judgement दे दिया गया। अब इन सब के बाद आया ये तीसरा प्रेजेंट केस जो कि हमारा मार्च 2020 में डिसाइड हुआ, Indore Development Authority versus Manohar Lal. तो इस केस में मेन चार इश्यूज हैं। पहला इशू यही कि इंटरप्रिटेशन कैसा होना चाहिए, ईदर और वाला या फिर नीदर नॉर वाला। मतलब कि अगर दोनों कंटिजेंसीज मेट होंगी या फिर जब एक कंटिजेंसी मेट होगी कब Land Acquisition की प्रोसीडिंग्स लैप्स होंगी। दूसरा इशू ये था कि सेक्शन 24 क्लॉज 2 में वर्ड पेड यूज हुआ है। अब इस पेड का मतलब डिपॉजिटेड से है या नहीं है, यानी कि अगर यहाँ पर जो पेड वर्ड यूज़ हुआ है उससे हम ये समझें कि जब गवर्नमेंट लैंड ओनर्स के बैंक अकाउंट में वो पैसे डाल देगी तब पेड माना जाएगा, या फिर जब गवर्नमेंट उन पैसों को लेके कोई टेंडर पास कर देगी, मतलब कि ट्रेजरी से पैसे निकालने का टेंडर पास कर देगी, तब हम उसे पेड मान लेंगे। तीसरा इशू जो था वो ये था फिजिकल पोजेशन को लेके कि फिजिकल पोजेशन का मतलब क्या है कि स्टेट या फिर जो गवर्नमेंट जो कि वो लैंड ले रही है वो उसके ऊपर कुछ और बनाने लग जाए या फिर वहाँ पर जाके रहने लग जाए या किसी को वहाँ पर बोल दे रहने के लिए, क्या वो फिजिकल पोजेशन होगा, या फिर जो ऑलरेडी वहाँ पर रह रहा है उसको ज़बरदस्ती भगा दे, उसको ज़बरदस्ती निकाल दे, क्या वो फिजिकल पोजेशन होगा। तो आखिरकार फिजिकल पोजेशन का मतलब क्या है। और चौथी चीज़ ये थी सेक्शन 24 में जो प्रोविजो दिया है वो प्रोविजो सिर्फ सेक्शन 24 क्लॉज 2 को अप्लाई करता है या फिर दोनों सेक्शन 24 क्लॉज 1 और सेक्शन 24 क्लॉज 2 को डिफाइन करता है। तो ये थे मेन चार इश्यूज। तो पहले पॉइंट पे कोर्ट ने नीदर नॉर वाला इंटरप्रिटेशन यूज़ किया। कोर्ट ने कहा कि अगर ऐसी सिचुएशन होती है कि दोनों ही कंडीशंस को स्टेट या फिर यूनियन फुलफिल नहीं करती है तो उस सिचुएशन में जो Land Acquisition प्रोसीडिंग्स चल रही होंगी वो लैप्स हो जाएंगी। अब कोर्ट ने ये नीदर और नॉर वाला इंटरप्रिटेशन इसलिए यूज़ किया क्योंकि जब हम सेक्शन 24 क्लॉज 2 को पढ़ते हैं तो वहाँ पर जो दोनों कंडीशंस बताई गई हैं उन दोनों के सामने नेगेटिव टर्म का यूज़ होता है।
जैसे कि पहले कंडीशन में physical possession of the land has not been taken और दूसरे कंडीशन में compensation has not been paid. अब क्योंकि दोनों ही तरफ वर्ड नॉट का यूज हो रहा है, दैट इज वाई कोर्ट ने ये इंटरप्रिटेशन दिखाया कि जब नेगेटिव टर्म को यूज़ किया जाता है और उनके बीच में और लिखा होता है तो वो बेसिकली और नहीं बल्कि नीदर नॉर वाली सिचुएशन है। और इस वजह से कोर्ट ने बोला कि नीदर नॉर अप्लाई करते हुए जब दोनों ही कंडीशन फुलफिल नहीं होंगी तब जो प्रोविजन चल रहा होगा वो अप्लाई होगा। इसके अलावा जस्टिस मिश्रा ने ये भी बोला कि अगर हम ये बोल देते हैं कि दोनों ही कंडीशंस अलग-अलग यूज़ हो सकती हैं तो इसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा कॉन्ट्रडिक्टरी कॉन्सिक्वेंसेस हो जाएंगे। उन्होंने कहा कि Land Acquisition के सेक्शन 11 और सेक्शन 16 को पढ़ते हुए हमें ये समझ में आता है कि अगर कोई भी स्टेट या कोई भी गवर्नमेंट कोई अवार्ड पास कर दे रही है और फिर पोजेशन ले ले रही है तो वो उस लैंड की एब्सोल्यूट ओनर बन जाएगी। उस पूरे एक्ट में कहीं भी ऐसा नहीं लिखा हुआ है कि पोजेशन के पहले की एक प्री कंडीशन पैसे देना भी है, और क्योंकि ये पैसे देने का या मतलब पेमेंट की बात कहीं भी नहीं हुई है तो हम इवेंचुअली अब यहाँ पर सेक्शन 24 क्लॉज 2 में ये इंटरप्रेट नहीं कर सकते कि अकेले पैसे ना देने से हम वो पूरी जो लैंड है वो ट्रांसफ़र नहीं करेंगे। अब आते हैं दूसरे इशू पे जो कि था वर्ड पेड को लेके। तो सेक्शन 24 क्लॉज 2 में जो वर्ड पेड यूज़ हुआ है, क्या उसका मतलब डिपॉजिटेड भी है? तो क्या जब वो पैसे सिर्फ किसी लैंड ओनर के बैंक में आ जाएंगे या कोर्ट में आ जाएंगे तभी हम उन्हें पेड मानेंगे, या फिर जब गवर्नमेंट कोई टेंडर पास कर देगी तब हम उन्हें पेड मान लेंगे? तो यहाँ पर कोर्ट ने ये रूल किया कि एज सून एज गवर्नमेंट कोई भी एक टेंडर पास कर दे रही है, हम उन पर्टिकुलर पैसों को पेड मान लेंगे। और अब ये मैटर नहीं करता कि जो वो लैंड ओनर है उसको वो पैसे कब और कैसे मिल रहे हैं। ऐसा कोर्ट ने इसलिए किया क्योंकि कई बार लैंड ओनर्स जो पैसे मिल रहे होते हैं उससे खुश नहीं होते हैं और वो वो पैसे एक्सेप्ट ही नहीं करते और फिर टाइम निकल जाने के बाद केस करते हैं कि हमें अभी तक पैसे नहीं मिले तो ये जो Land Acquisition की प्रोसीडिंग है इनको लैप्स कर दिया जाए। तो इन सब चक्करों से बचने के लिए कोर्ट ने बोला कि एज सून एज गवर्नमेंट एक टेंडर पास कर देगी कि हाँ उसकी ट्रेजरी से ये पैसे इन लोगों के पास जाने हैं, अब उन पैसों को जाने में जितना भी समय लग रहा हो उससे फ़र्क नहीं पड़ता, एज सून एज टेंडर हो गया वो पैसे पेड मान लिए जाएंगे। तीसरा इशू जो कि पोजेशन को लेके था, इस पे कोर्ट ने ये Judgement दिया कि जब भी कोई स्टेट चाह रही है कि वो किसी भी लैंड का पोजेशन ले तो उसको उसके लिए एक मेमोरेंडम पास करना चाहिए। जैसे ही वो मेमोरेंडम पास हो जाएगा वो जो लैंड है उसका लॉफुल ओनर स्टेट बन जाएगा। अब स्टेट के लिए ज़रूरी नहीं है कि वो ज़बरदस्ती वहाँ पर जो लोग रह रहे हैं उन्हें हटाएं।
नहीं, वो जब तक रहना चाहते हैं वो रह सकते हैं, पर जब भी स्टेट को ज़रूरत पड़ेगी स्टेट उन्हें हटा सकती है, क्योंकि as soon as memorandum pass हो जाएगा स्टेट उस लैंड की लॉफुल ओनर बन जाएगी। तो इससे फ़र्क नहीं पड़ेगा कि उस लैंड के ऊपर कब कौन कहाँ कैसे रह रहा है। अब आते हैं चौथे इशू पे। तो चौथा इशू था सेक्शन 24 के प्रोविज़ो के बारे में। तो अब सेक्शन 24 का जो प्रोविज़ो है वो ये कहता है कि अगर किसी भी चीज़ का, किसी भी लैंड का अवार्ड बन चुका है पर उसके जो बेनिफिशरीज़ हैं उनके अकाउंट में अभी तक पैसे अगर डिपॉजिट नहीं किए गए हैं तो वो सारे बेनिफिशरीज़ मिल के केस कर सकते हैं और कॉम्पनसेशन मांग सकते हैं। अब प्रॉब्लम ये आ रही थी कि 24 क्लॉज 1 डिस्कस करता है उन सारे अवार्ड्स के बारे में जो कि 2013 वाला जो अमेंडमेंट आया था उसके पाँच साल पहले ही निकल चुके थे। सो बेसिकली 24 क्लॉज 1 ऐसे अवार्ड्स की बात करता है जो कि पुराने वाले एक्ट के थ्रू दिए गए थे 2013 के पहले, और 24 क्लॉज 2 बात करता है उन अवार्ड्स की जो कि 2013 वाला जो अमेंडमेंट आया था उसके पाँच साल पहले ही जो अवार्ड्स दिए गए हैं या उस एक्ट के बाद जो अवार्ड दिए जा रहे हैं। तो इस वजह से ये बात हुई कि अगर इस प्रोविजो को हम 24 क्लॉज 1 में भी अप्लाई कर देंगे तो उससे होगा ये कि जो पुराने और टाइम बार्ड क्लेम्स हैं उनको भी रीओपन करना पड़ेगा, ये देखने के लिए कि वहाँ पर कॉम्पनसेशन दी गई थी या नहीं दी गई थी। तो कोर्ट ने यहाँ पर जब इंटरप्रेट किया तो उन्होंने बोला कि सेक्शन 24 क्लॉज 2 के बाद एक सेमी कॉलन है, जबकि सेक्शन 24 क्लॉज 1 के बाद एक फुल स्टॉप है। इसका मतलब सेक्शन 24 क्लॉज 1 उस फुल स्टॉप पे ही ख़त्म हो जाता है, और क्योंकि सेक्शन 24 क्लॉज 2 के बाद सेमी कॉलन है, मतलब कि वो प्रोविजो जो है वो सिर्फ सेक्शन 24 क्लॉज 2 पे ही अप्लाई होगा। तो मतलब कि अगर 2013 के पाँच साल पहले में अगर किसी का अवार्ड दिया गया है और उनके अभी तक कॉम्पनसेशन नहीं दिया गया है तो वो लोग सेक्शन 24 के तहत केस कर सकते हैं। तो इसके साथ ही हमारा ये केस ख़त्म होता है और अब हम आते हैं जस्टिस अरुण मिश्रा के साथ रिलेटेड कंट्रोवर्सी पे। तो हुआ क्या था कि 2017 वाले केस में जब डबल जज बेंच बैठी थी तो उसमें भी अरुण मिश्रा थे और उन्होंने कहा कि हमें लग नहीं रहा है कि ये Judgement सही जा रहा है तो इसको हमें रेफ़र करना चाहिए। तो उन्होंने उसको रेफ़र किया थ्री जज बेंच के पास। अब जो जो थ्री जज बेंच थी उसमें भी अरुण मिश्रा थे और उन्होंने उसी में टू टू रेशियो वन के रेशियो से Judgement दे दिया। अब हुआ क्या कि जब इस चीज़ को भी, अब जो ये नया केस आया 2020 वाला, पाँच जज बेंच वाला, इसमें भी अरुण मिश्रा बेंच का पार्ट थे। अब यहाँ पर लोगों ने कंटेंट किया, पिटिशन फाइल हुई कि नहीं, अरुण मिश्रा को अब यहाँ पर नहीं आना चाहिए क्योंकि ये ऑलरेडी इस चीज़ पे पहले कर चुके हैं और डिसाइड भी कर चुके हैं, तो उनका तो बायस ऑलरेडी सेट है, तो इनका एक बायस्ड ओपिनियन होगा और इसीलिए किसी और जज को यहाँ पर होना चाहिए।
तो अब इस पे अरुण मिश्रा ने अपना 62 पेज का एक recusal order दिया। तो उन्होंने अपने रीजंस बताए कि क्यों उन्हें लगता है कि ये रिक्यूजल जो है ये वो एक्सेप्ट नहीं करेंगे। वैसे तो उन्होंने बोला कि ये कोई पर्सनल मैटर नहीं है जिसमें उनका बायस होगा, और जिस तरीके से ये काउंसलर बोल रहे हैं कि नहीं नहीं मुझे हटा दो और दूसरे को यहाँ पर कर दो, तो ये तो कहीं ना कहीं जज हंटिंग की तरह हो गया है कि वो हंट करेंगे और वो अपने हिसाब का कोई जज बैठा देंगे, और जब तक मैं हूँ, सुप्रीम कोर्ट है, कॉन्स्टिट्यूशन है, ये सब चीज़ें गलत होंगी। तो ये उनके पर्सनल आर्ग्यूमेंट्स थे, पर इसके साथ साथ ही उन्होंने कुछ हमें कॉन्स्टिट्यूशन के बेसिस पे भी आर्ग्यूमेंट्स दिए। तो जस्टिस अरुण मिश्रा ने कॉन्स्टिट्यूशन के कई केसेस को साइट करते हुए ये बोला कि ये पहला बार नहीं होगा जब कोई जज जिसने पहले ही किसी स्मॉलर बेंच में अपना ओपिनियन दे दिया है, वो अब किसी लार्जर बेंच का पार्ट होके दोबारा अपना ओपिनियन दे रहा है। इन्होंने कई सारे केसेस साइट किए जिसमें से सबसे इंपॉर्टेंट दो केसेस थे। पहला State of Bombay versus United Motors और दूसरा Bengal Immunity Company Limited versus State of Bihar. तो State of Bombay versus United Motors जो था ये पहले आया था, ये आया था हमारा 1953 में। अब इस केस में फाइव जज बेंच थी जिसमें दो जजेस जो थे उन्होंने बाद में जाके बंगाल इम्यूनिटी केस में भी Judgement दिया, और ये जजेस थे जस्टिस भगवती और जस्टिस बोस। तो जो पहला केस था State of Bombay versus United Motors, इस केस में हुआ क्या था कि बॉम्बे सेल्स टैक्स एक्ट आया था और इसने आ, कई उन सारी एक्टिविटीज़ पे भी टैक्स लेवी कर दिया था जो कि इंटर स्टेट सेल्स के बीच में आती थी। तो जब ये कोर्ट में केस आया तब कोर्ट ने ये बोला कि हाँ, किसी स्टेट के पास ये पावर है कि वो उन चीज़ों पे भी टैक्स लगा सकता है जो इंटर स्टेट टैक्सेस के बीच में आती हैं। बट यही चीज़ जब सेवन जज बेंच के सामने गई बंगाल इम्यूनिटी केस में, तब कोर्ट ने होल्ड किया कि जब तक पार्लियामेंट ऐसा कोई लॉ नहीं बना देती है जिससे उसके पास या स्टेट के पास ऐसा पावर नहीं आ जाता है, तब तक कोई भी स्टेट अपने आप से ऐसा कोई भी टैक्स इम्पोज नहीं कर सकता है किसी भी ऐसे गुड पे जो कि इंटर स्टेट ट्रेड या कॉमर्स का पार्ट हो। तो इवेंचुअली बंगाल इम्यूनिटी केस ने स्टेट ऑफ बॉम्बे केस को ओवर रूल किया। और ये नोटिस करने वाली बात है कि उस टाइम पे जस्टिस भगवती, जिन्होंने पहले स्टेट ऑफ बॉम्बे वाले में जो Judgement दिया था उसको ओवर रूल करके बंगाल इम्यूनिटी में दूसरे साइड को फेवर किया। तो इसी को साइड करते हुए जस्टिस अरुण मिश्रा ने ये बोला कि ये पहली बार नहीं हो रहा है, ये 1953 से चला आ रहा है। और कई बार ये देखा जाता है कि जो जजेस होते हैं वो अपना ओपिनियन बदल भी लेते हैं क्योंकि उनका ओपिनियन सिर्फ एविडेंसेस पे बेस्ड होता है।
तो इन्हीं सारे केसेस को साइट करते हुए जस्टिस अरुण मिश्रा ने बोला कि वो इस recusal order को एक्सेप्ट नहीं करते हैं। इसके साथ साथ ही जस्टिस अरुण मिश्रा के साथ जो बाकी सारे जजेस थे बेंच पे, उन्होंने Supreme Court Advocates on Record Association and others versus Union of India case को साइट करते हुए ये कहा कि क्योंकि इस केस में बोला गया था कि जिस जज से रिक्यूज़ल की बात करी जा रही हो या मांग की जा रही हो, वो जो डिटरमाइन करेगा उसी डिटरमाइन को होल्ड किया जाएगा। और तभी इस केस को एक प्रीसिडेंस की तरह यूज़ करते हुए बाकी जजेस ने भी जस्टिस मिश्रा के ओपिनियन के साथ कंकर किया और इवेंचुअली जस्टिस मिश्रा ने 2020 वाला जो Judgement दिया उसमें एक अहम रोल प्ले किया। इसके साथ ही हमारा Indore Development Authority versus Manohar Lal 2020 case ख़त्म होता है। हाँ, आखिरी में जो मैंने Advocates on Record Association and others versus Union of India का जो केस डिस्कस किया था उसको फोर्थ जजेस केस भी कहते हैं। इसके पहले भी तीन इंपॉर्टेंट जजेस केस आए थे। जल्द ही मैं उन चारों केसेस से रिलेटेड भी वीडियो ज़रूर बनाऊंगी। तो अगर आप भी चाहते हैं कि मैं उन चारों से रिलेटेड केसेस की वीडियो बनाऊं तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और प्लीज़ मुझे comment करके बताइए कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। Thank you.